हालेलुया। प्रभु हमसे प्यार करता है, आपसे प्यार करता है। बोलिए, मैं परमेश्वर का चुना हुआ दास हूं। परमेश्वर की अद्भुत योजनाएं मेरे लिए हैं। हालेलुया। हमेशा उन योजनाओं को जो परमेश्वर ने आपके लिए बनाई है उनको अपना कहिए, उनको अपना कहिए, अच्छी चीजों को अपना कहिए, स्वर्गीय चीजों को अपना कहिए। परमेश्वर आपके जीवन में आशीष ही बोना चाहता है, उन आशीषों को अपना बनाइए। आपके लिए परमेश्वर ने सुख बोया है, दुख नहीं बोया है। लेकिन कभी-कभी परीक्षाएं भी आती हैं आपके जीवन में। आमीन। तो हमें उन सुखों को अपना बनाना है, कहना है। लेकिन वो आप कब कहेंगे? जब आप परमेश्वर को अपना बना लेंगे। जिस दिन आपने जान लिया कि मेरा पिता मेरे साथ है, मुझे कोई कमी घटी नहीं होगी। Praise the Lord. प्रभु का काम आप अपने जीवन में होता हुआ देखेंगे। हम कई बार, कई बार क्या, बहुत बार हम अपनी परीक्षाओं में, आजमाइशों में, कमियों में, विपत्तियों में शैतान को दोषी ठहराते हैं कि शैतान हमारे जीवन में काम कर रहा है। देखो, शैतान ने हमारी सर्विस ले ली, शैतान ने हमारे रिश्ते खराब कर दिए, शैतान मेरे घर में काम कर रहा है, शैतान ये नहीं चाहता, शैतान वो नहीं चाहता है, और हम बच जाते हैं। आज का टॉपिक क्या है कि हर बात में शैतान को दोष मत दीजिए, खुद को जांचिए। हम शैतान पर दोष डालकर खुद को जांचते नहीं हैं कि हम में क्या कमी है। ये परीक्षाएं हमारी वजह से तो नहीं आ रही हैं। क्या मैं परमेश्वर के वचन पे चल रहा हूं? क्या परमेश्वर का वचन मेरे जीवन में काम कर रहा है? Praise the Lord. अगर आप वचन के अनुसार नहीं चल रहे मेरे भाई, तो परमेश्वर की आशीषें आपके जीवन में कैसे काम करेंगी? नहीं काम कर सकती हैं। इसलिए हम अपने आप को जांचने की बजाय शैतान पर दोष डाल देते हैं। मैं आपको बताऊं, शैतान कुछ नहीं कर सकता। शैतान है, लेकिन शैतान अधमरा है, अधमरा है, पैरालाइज्ड है। संसार के लिए शैतान जिंदा है, संसार वालों के लिए शैतान जिंदा है। इधर देखिए बेटे नीलम, शैतान संसार वालों के लिए शैतान जिंदा है, लेकिन मसीहों के लिए शैतान अधमरा है।
शैतान जिंदा नहीं, अध मरा है, उसके अंदर शक्ति नहीं है हमारे लिए, वो कुछ नहीं कर सकता हमारे जीवन में। लेकिन अगर आप शैतान को महिमा देंगे, अगर आप शैतान के काम करेंगे, अंधकार के काम करेंगे, तो आप आशीष नहीं पाएंगे। पतरस को परमेश्वर ने, जब पतरस आजमाइश में आया था, अगर आप पढ़ेंगे 22 का 31, 32, 33, शमौन हे शमौन देख, शैतान ने तुम लोगों को गेहूं के समान पटकने के लिए आज्ञा मांग ली है। क्या कहता है परमेश्वर? यीशु मसीह क्या कहता है कि शैतान ने तुम लोगों के जीवन में काम करने के लिए आज्ञा मांग ली है परमेश्वर से। क्यों आज्ञा मांग ली है? और परमेश्वर ने आज्ञा दे दी। और परमेश्वर ने आज्ञा क्यों दे दी? क्योंकि पतरस के अंदर, यूहन्ना के अंदर, याकूब के अंदर, चेलों के अंदर अंधकार आ गया था। वो कहने लगे थे कि तो हम में से बड़ा कौन है? मैं बड़ा हूं, मैं बड़ा हूं, मैं आ गया था, अहम आ गया था। अंधकार कैसे आपके जीवन में आता है? कौन है ज्योति? यीशु मसीह। जैसे ही आप अंधकार अपने अंदर, आप अंधकार में चलते हैं, आप ज्योति से दूर हो जाते हैं। अंधकार और ज्योति एक साथ नहीं रह सकते। हेलो, या तो आप ज्योति में चल सकते हैं या आप अंधकार में चल सकते हैं। हालेलुया। अगर आप ज्योति में नहीं चल रहे हैं तो आप कहां पर हैं? अंधकार में। कौन लेके गए आपको? शैतान। अब देखिए आप शैतान बोल रहे हैं। आप, आप में अगर अहम आया तो क्या शैतान की गलती है? आप में अगर घमंड आया तो क्या शैतान की गलती है? आप अगर परमेश्वर के वचन पे नहीं चलते हैं तो क्या शैतान की गलती है? आपके अंदर स्वार्थ आया, नफरत आया, आपके अंदर क्षमा की भावना नहीं आई तो किसकी गलती है? क्या शैतान की गलती है? नहीं। हालेलुया। हम शैतान को क्यों दोष दे रहे हैं? हम खुद को परखें। हालेलुया। हम खुद को परखें, हम खुद को जांचें, खुद को दीन करें कि मुझ में दीनता रहनी चाहिए। नहीं, मुझ में घमंड है, नहीं। जैसे अमितेश ने कहा कि परमेश्वर का भय क्या है? कि कहीं परमेश्वर मुझसे दूर ना हो जाए, ये भय है। परमेश्वर कैसे दूर हो जाएगा? अगर आप में अहम आएगा परमेश्वर दूर हो जाएगा आपसे। आप में घमंड आएगा परमेश्वर दूर हो जाएगा, आप अंधकार में आ जाएंगे, ज्योति चली जाएगी। It's up to you. हमें अपने आप को जांचना है, इसलिए Bible में लिखा हुआ जांचो, जागते रहो। आप कहां गलत हैं?
खुद को जांचना है। मैं मैं बहुत अच्छा ज्ञानी हूं, मुझे सब कुछ आता है, अब मुझे कुछ सुनने की जरूरत नहीं है। अंधकार में आप आ गए, अंधकार में आ गए। मूसा कहता है कि परमेश्वर मैं कुछ भी नहीं हूं, मुझे तेरी जरूरत है। अगर तू यहां से वहां तक मेरे साथ ना जाए तो मुझे नहीं जाना है, मुझे उस कनान देश को नहीं देखना है, मुझे तेरे प्रॉमिस, मेरे तेरे प्रॉमिस मेरे जीवन में पूरे नहीं हो, मुझे नहीं चाहिए, लेकिन तू चाहिए मुझे जीवन में। आमीन। क्योंकि वो अहमियत जान गया था, वो जान गया था कि परमेश्वर क्या है। जिस दिन आप परमेश्वर को जान लेंगे ना मेरे भाई, जिस दिन आप उसके प्रेम को जान लेंगे ना, आप उसके बिना रह नहीं सकते। आप बड़े से बड़ा तख्तो ताज छोड़ने के लिए तैयार हो जाएंगे। मेरा प्रभु मुझे पहले चाहिए, मुझे झोपड़े में रहना पड़ेगा चलेगा, मुझे अकेले रहना पड़ेगा चलेगा, मेरा पैसा नहीं है चलेगा, लेकिन मेरा पास यीशु चाहिए। Bible कहती है अगर आपने आत्मा खो दी और दुनिया को पा लिया तो क्या पाया? कुछ नहीं पाया। मेरी आत्मा को मुझे जिंदा करना है, मुझे अपनी आत्मा के लिए जीना है। इसलिए पतरस को बोला कि शैतान ने तुम लोगों को गेहूं की तरह पटकने के लिए मांग लिया है, और यीशु ने इजाजत दे दी है। क्यों? क्योंकि आपके अंदर अंधकार था, उनके अंदर अंधकार था। आपके अगर अंधकार होगा ना तो परमेश्वर कुछ नहीं कर सकता। आपको आज मैं बता दूं हकीकत, समझ लीजिए, समझ लीजिए इस बात को। अगर आपके अंदर अंधकार है, अगर आप अंधकार में रह रहे हैं, अगर आप अहम में रह रहे हैं, आप अंधकार में रह रहे हैं। आप घमंड में रह रहे हैं, आप अंधकार में रह रहे हैं। आप गुस्से में रह रहे हैं, नफरत में रह रहे हैं, लालच में रह रहे हैं, व्यभिचार में रह रहे हैं, आप अंधकार में रह रहे हैं। आप समझ लीजिए कि परमेश्वर आपके जीवन में कुछ नहीं कर सकता। यहूदा का एक, एक का छह निकालिए। यहूदा, जूडा वन का सिक्स, जूडा वन का सिक्स, जल्दी पढ़िए।
फिर जिन स्वर्गदूतों ने अपने पद को स्थिर न रखा वरन अपने निज निवास को छोड़ दिया, उसने उनको भी उस भीषण दिन के न्याय के लिए अंधकार में जो सदाकाल के लिए है बंधनों में रखा है।
हाँ, आमीन। किस स्वर्गदूतों को, शैतान को कहां रखा परमेश्वर ने? हेलो, मुझसे बात करिए, क्या लिखा हुआ है? स्वर्गदूतों को कहां रखा?
अंधकार, अंधकार में।
शैतान को कहां रखा? तो शैतान का घर क्या है?
शैतान का घर कौन सा है? अगर आपके अंदर अंधकार है तो शैतान आएगा आप अपने घर में, क्योंकि आपने उसके लिए दरवाजे खोल दिए हैं। एक बार जब परमेश्वर ने उसको घर दे दिया, उस घर में परमेश्वर नहीं जा सकता। उसे कहते हैं तेरा घर है अंधकार, ओके मैं अंधकार का राजा हूं। अब शैतान क्या करता है? आपके अंदर अंधकार डालने की कोशिश करता है और आप आ जाते हैं, बड़े प्यार से आ जाते हैं। आपको जरा सा पैसा देता है शैतान, जरा सा पैसा आता है। आप झोपड़पट्टी में रहते थे, आप दीन थे, नम्र थे, नहीं नहीं प्रभु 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 दया कर। आप झोपड़पट्टी से फ्लैट में आ गए, घमंड आ गया। प्रभु में हैं आप, प्रभु में हैं आप, घमंड आ गया। हालेलुया। देखिए मत्ती सात निकालिए, मत्ती सात, हालेलुया, मत्ती सात का तेईस चौबीस। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड, प्रभु मेरे साथ है। हालेलुया, मत्ती सात निकालिए जल्दी से, चौबीस। इसलिए जो कोई मेरे इन वचनों को सुनकर उन पर चलता है वो उस बुद्धिमान मनुष्य के समान है जिसने अपना घर चट्टान पर बनाया है। मेघ बरसेगा, बाढ़ें आएंगी, आंधियां चलेंगी, उस घर पर टकराएंगी, फिर भी वो नहीं गिरा, क्योंकि उसकी नींव चट्टान पर डाली गई थी। परंतु ध्यान से सुनिए, यहां परंतु वाले बहुत लोग हैं जिनके जीवन में परंतु है, बहुत लोग हैं यहां पर। परंतु जो कोई मेरे इन वचनों को नहीं सुनता, वचनों को सुनता है और उसका पालन नहीं करता, वो उस मूर्ख के समान है जिसने अपना घर बालू पर बनाया है। हालेलुया। मेह बरसा, बाढ़ें आई, आंधियां चली और उस घर से टकराई, तब वो गिर पड़ा और पूर्णतः ध्वस्त हो गया। हमारे ऐसे कई मसीह हैं जो चर्च आते हैं, Bible पढ़ते हैं, दान दशांश देते हैं, लेकिन उनका घर बालू पर है। उनका घर अब अच्छा लगता है, बहुत अच्छा मसीह है यार। घर कहाँ है? बालू पे। Praise the Lord. घर कहाँ है? बालू के ऊपर। आमीन। अब आप समझेंगे कि ये, ये जो वचन है मेरे लिए तो नहीं है, ये वचन विश्वासी के लिए है। मेघ कब बरसेगा, आंधियां कब आएंगी? जब यीशु आएगा। जब यीशु आएगा तो जो अगर आपका घर बालू पर है वो ध्वस्त हो जाएगा, आपको लेकर नहीं जाएगा। इसलिए जांचिए कि आपकी नींव चट्टान पर है या बालू पर है।
हालेलुया। चर्च में तो आते हैं, praise the Lord, praise the Lord, कैसे हैं, कैसे हैं, और अंदर ही अंदर गलत भावना, ईर्ष्या की भावना, द्वेष की भावना, समर्पण की भावना नहीं। कैसे प्राप्त करेंगे? आपका घर तो बालू पे है, मिट्टी पर है। आमीन। यीशु आएगा और घर ध्वस्त हो जाएगा। आप समझ रहे हैं कि मैं अच्छा मसीह हूं, लेकिन अपनी नींव को जांचिए। क्या आपकी नींव चट्टान पर है? क्योंकि जिसकी नींव चट्टान पर है वही ले लिया जाएगा। यस, प्रेज़ द लॉर्ड। इसलिए तालियां भी छोटी बज रही हैं, तालियां भी छोटी बज रही हैं, तालियां भी वही बजा रहे हैं जो जाने वाले हैं। क्योंकि जो नहीं बजा रहा है ना, वो सोच रहा है कि मेरे बारे में तो नहीं है, मेरे बारे में तो है। उसको वचन धीरे धीरे समझ में आ रहा है। जो तालियां ऐसे ऐसे बजा रहा है उसका वचन धीरे धीरे समझ में आ रहा है, मेरा तो नहीं है, मैं तो नहीं हूं, मेरा घर कहाँ है, बालू पे तो नहीं है। उसकी तालियां ही नहीं बज रही। हालेलुया। वचन में ताकत है। हालेलुया। शैतान को मत दोष दो कि मेरी सर्विस शैतान ने छीन ली, मेरे घर में शैतान काम कर रहा है। शैतान की इतनी औकात नहीं है कि आपके सामने आ जाए। शैतान को दोष मत दो, खुद को बढ़ाओ, खुद को मजबूत करो। जिस दिन आपने खुद को मजबूत किया ना, शैतान आपकी परछाई से भागेगा। शैतान का डर आपको क्यों है? क्योंकि आप, आप जानते हैं अंदर से कि मैं ठीक नहीं हूं। शैतान का क्यों डर है आपको? शैतान पर क्यों दोष लगा रहे हैं? क्योंकि आप अंदर से जानते हैं कि मैं सही मसीह नहीं हूं, सही नहीं हूं मैं, मैं परमेश्वर के वचन पे पूरा नहीं चलता हूं, आपको पता है। हालेलुया। खुद को जांचो, जागते रहो, क्योंकि आत्मा तो प्रबल है लेकिन शरीर दुर्बल है। आमीन। अपने शरीर को, क्या अपने शरीर की वजह से तो नहीं जाऊंगा मैं? शरीर क्या कहता है? एसी में बैठो। शरीर कहता पंखे के बिना नहीं।
चर्च में एसी नहीं है यार, और पिछली बार तो पंखा भी रुक रुक के चल रहा था, पता नहीं पास्टर ने बिल दिया कि नहीं दिया है। मेरे पास जो बैठी थी बहन, वो थोड़ा सा बदबू आ रही थी उसमें से। मैं आप दुनिया को देखकर चर्च में आएंगे, आशीष नहीं पाएंगे। आपका केंद्र बिंदु कौन है? चर्च में आप किसके लिए आ रहे हैं? प्रभु के लिए। किससे मिलने आ रहे हैं? प्रभु से। माफ कीजिएगा, आपके आने से ही पता लगता है कि आप पूरी तरीके से प्रभु से मिलने नहीं आ रहे हैं, क्योंकि साढ़े नौ बजे की सभा है, आप लोग आते हैं साढ़े दस ग्यारह बजे। मुझे परमेश्वर से मिलना है तो परमेश्वर के बुलाने से पहले मैं जाऊंगा। मुझे अपने आप को तैयार करना है प्रभु से मिलने के लिए, मुझे कुछ पाना है। पिता परमेश्वर से मिलने जा रहा हूं मैं। तब आप परमेश्वर के भय में रहेंगे, तब आप अपने आप को जांचेंगे। किसी को मत जांचिए, किसी लीडर को मत जांचिए, पास्टर को मत जांचिए, जांचिए खुद को जांचिए। क्या मैं सही हूं? क्या मैं सही चाल चल रहा हूं? क्या मैं सही वचन के अनुसार जीवन बिता रही हूं? दोष मत लगाइए। इसलिए लिखा हुआ दोष मत लगाओ, क्योंकि तुम पर भी दोष लगाया जाएगा। क्योंकि इंसान दोष लगाता, बड़ी आसानी से दोष लगाता। अरे नहीं भाई, दोष मत लगाओ। Praise the Lord, hallelujah. जिस दिन आप दोष लगाएंगे, जिस दिन आप क्षमा नहीं करेंगे, आप नहीं जानते क्षमा ना करना कितना बड़ा अपराध है, कितना बड़ा अपराध है क्षमा ना करना। पतरस ने यीशु मसीह से कहा था कि यीशु मसीह, क्या मैं अपने भाई को पढ़ो, अठारह का पढ़ो, मत्ती अठारह का। तब पतरस ने आकर उससे कहा कि प्रभु भाई, मेरा भाई कितनी बार मेरे विरुद्ध अपराध करता रहे कि मैं उसे क्षमा करूं, क्या सात बार तक? यीशु ने उससे कहा कि मैं तुमसे कहता हूं, मैं तुमसे यह नहीं कहता हूं कि सात बार तक, वरन सात बार के सतहत्तर गुने तक। सात बार के सतहत्तर गुना, यानी कि चार सौ नब्बे, यानी कि माफ करते ही रहो। हालेलुया। उन दिनों में तीन बार माफी मांगी जा सकती व्यवस्था में, जो व्यवस्था थी उस समय, उन दिनों में व्यवस्था के अनुसार तीन बार आप माफी मांग सकते थे। लेकिन पतरस ने कहा मैं सात बार की बात करता हूं कि क्या मैं सात बार माफ करूंगा? उसने सोचा होगा कि मैं यीशु मसीह के सामने अच्छा गिना जाऊंगा सात बार।
लेकिन यीशु मसीह ने क्या कहा? सात के सतहत्तर बार। फिर यीशु मसीह ने एक कहानी सुनाई, एक दृष्टांत सुनाया कि एक आदमी था जिसने राजा का कम से कम बहुत पैसा देना था, हम समझो कि एक हजार रुपया देना था। हालेलुया। कितना देना था राजा को पैसा? एक करोड़ रुपया देना था, समझो राजा को देना था एक करोड़। और राजा ने उसे बुलाया कि राजा आ जाओ। राजा ने कहा आ जाओ भाई पैसा दो। कहता साहब पैसा नहीं है मेरा, मुझे माफ करिए, पैसा नहीं है मुझे माफ करिए, मैं आपको दूंगा। कहता नहीं दो भाई। वो कहता नहीं मेरे पास नहीं है। राजा ने तरस खाया और माफ कर दिया। Praise the Lord. राजा ने क्या किया? तरस खाकर माफ कर दिया। हालेलुया। लेकिन वो आदमी जिसका एक करोड़ माफ किया गया था वो बाहर निकला और किसी ने उसका दो सौ रुपए लिया था और वो उसे मिला, क्या भाई मेरा दो सौ रुपए दे। कहता मुझे प्लीज माफ कर दो, नहीं है मेरे पास दो सौ रुपए। कहता नहीं, उसका एक करोड़ माफ हुआ है लेकिन उसको दो सौ रुपए लेना वो माफ नहीं कर रहा है। जिसका एक करोड़ माफ हुआ है उसका दो सौ रुपए किसी को देना और वो माफ नहीं कर रहा है। और उसने कहा नहीं, इसको जाकर जेल में डाल दो। कई लोगों को बुरा लगा। उसने राजा से कहा, राजा ये जिसका आपने एक करोड़ माफ किया था ये तो आदमी सही नहीं है। राजा ने बुलाया, क्या भाई मैंने तेरा एक करोड़ माफ किया और तेरा वो दो कर, दो सौ रुपए वाला आदमी है, तूने उसको जेल में डाल दिया, अब मेरा पैसा वापस कर, नहीं तो तू जेल में जा। देखिए वचन पढ़ते हैं आखिरी में, इस, इस वचन को पढ़िएगा इक्कीस से लेकर पैंतीस के बीच में, अठारह इक्कीस से पैंतीस के बीच में अपने घर में पढ़िएगा। और उसके स्वामी ने क्रोध से भरकर, चौंतीसवां पढ़ रहा हूं, थर्टी फोर पढ़ रहा हूं मैं, थर्टी फोर थर्टी फाइव। और उसके स्वामी ने क्रोध से भरकर उसे यातना देने वालों को सौंप दिया और ऋण चुकाने तक उन्हीं हाथों में दिया। उन्हीं हाथों में रहे जब तक तू ऋण नहीं चुकाता है, क्योंकि तेरे अंदर एहसास नहीं है कि तुझे पास, तूने किसकी क्षमा भोगी है, तूने पाया क्या है। आज भी यहां कई मसीह हैं, आपको पता ही नहीं कि परमेश्वर ने आपके किन पापों को माफ किया है। आप घर में छोटी छोटी लड़ाइयां लड़ते हैं, छोटी छोटी चीजों को आप माफ नहीं करते हैं, अपने पिता का, अपने पति का, अपनी पत्नी का, अपने बच्चों का, अपने पड़ोसी का। क्यों? क्योंकि आपको एहसास नहीं है कि परमेश्वर ने आपके कितने गुनाह माफ किए हैं।
परमेश्वर ने आपका क्या माफ किया आपको पता ही नहीं है, आप उसकी कीमत नहीं पता है, इसलिए आप माफ नहीं कर पा रहे हैं। पैंतीसवां क्या कहता है देखिए, इसी प्रकार, अब देखिए दृष्टांत का अंतिम क्या है, इसी प्रकार यदि तुम में से प्रत्येक भाई अपने भाई को हृदय से क्षमा ना करे तो मेरा स्वर्गीय पिता भी तुम्हारे साथ वैसा ही करेगा। हेलो हेलो, अब लोग कहेंगे साहब चर्चेज में बड़ी अच्छी सी आजकल शिक्षाएं दी जाती हैं बहुत से चर्चेज में कि आपका एक बार उद्धार हो गया बस आप यीशु मसीह के पास जाएंगे, आपने बपतिस्मा ले लिया उद्धार हो गया बस आप यीशु मसीह के पास जाएंगे। उनसे बोलिए कि ये वचन कौन पढ़ेगा, उन पास्टरों को ये वचन सिखाइए। क्या लिखा हुआ है? इसी प्रकार यदि तुम में से हर एक अपने भाई को मन से क्षमा ना करेगा तो मेरा पिता जो स्वर्ग में है तुमसे वैसा ही करेगा। क्या करेगा? जितने तुमने पाप, जितने तुम्हारे पाप माफ किए थे ना, वो सब तुम्हारे पाप लाभ देगा। अब भुगतो इन पापों को, भुगतो इन पापों के लिए काम करो, चलो अब सूली पे चढ़ो। मैंने तुम्हारे पाप ऐसे ही माफ कर दिए थे ना, मैंने तुम्हारे पाप माफ कर दिए कि, कि तू मेरे बेटे के पास आया था, तूने ऐसे ऐसे काम किए हैं तभी मैंने माफ कर दिया, लेकिन तुझे एहसास नहीं है, तूने अपने भाई को माफ नहीं किया, तूने अपने पति को माफ नहीं किया, तूने अपने बच्चे को माफ नहीं किया, तूने अपनी बहू को माफ नहीं किया, तूने अपने पड़ोसी को माफ नहीं किया, तूने अपनी बाई को माफ नहीं किया। अहम क्या करेगा पिता? वो सारे पाप जो उसने माफ किए थे, याद करिए, वो सारे पाप जो उसने माफ किए थे वो आपके ऊपर लाद देगा। क्या किया उसने राजा ने? चौंतीसवां पढ़ेंगे अगर हम पढ़ेंगे, क्या किया? और उसके स्वामी ने क्रोध में भरकर उससे यातना देने वालों को सौंप दिया और ऋण चुकाने तक उन्हीं के हाथों में रहो। जब तक तुम अपने पापों का ऋण नहीं चुका सकते, भोगते रहो। आप क्या समझते हैं एक बार उद्धार हो गया, बपतिस्मा ले लिया तो हो गए, आप कुछ भी करेंगे, वचन पे नहीं भी चलेंगे चलेगा, अय्याशी करेंगे चलेगा। ये आ, ये मंदिर आपका पवित्र आत्मा का मंदिर है, इसको दोषित करेंगे चलेगा? क्या समझते हैं आप परमेश्वर को?
इतना आसान नहीं है रैप्चर में जाना। मन से अगर आपने माफ नहीं किया अपने पति को, अपनी पत्नी को, अपने भाई को, अपनी बहन को, मन से बात कर रहा है वो, शरीर से होता तो हम माफ कर देते, नहीं, नहीं, चले मैंने माफ किया, लेकिन अंदर ही अंदर आप वो पाप चल रहा है। नहीं, परमेश्वर मन को देखता है। अगर आप मन से माफ नहीं करेंगे तो जितने भी पाप परमेश्वर ने आपके माफ किए थे यीशु मसीह के नाम से, वो सारे पाप आप पर लाद देगा। इन पापों को भुगतो अभी तुम, क्योंकि मैं तुम्हारे अनगिनत हजारों लाखों पापों को माफ कर सकता हूं। मेरा बेटा तुम्हारे पापों के लिए मरा, मैंने अपने इकलौते पुत्र को धरती पर भेजा और तुम्हारे पापों के लिए उसने बलिदान दिया, और तुम अपने पड़ोसी को माफ नहीं कर पा रहे, अपने भाई को, अपनी बहन को माफ नहीं कर पा रहे हो, अपने दोस्त को माफ नहीं कर पा रहे हो। माफ करने का मतलब यह नहीं कि आप उसे संगति बना लें। हेलो, ये बहुत गलत होता है कि अगर उसे मैंने माफ कर दिया, मैंने उसके संग संगति रहेगी। नहीं नहीं, ये कहीं नहीं लिखा हुआ है। आप दिल से माफ कर। यीशु मसीह ने कईयों को माफ किया, फारसियों को मारा। यीशु मसीह को शैतान कहने वालों को भी यीशु मसीह ने माफ किया, लेकिन उनके संग रहे क्या? संगति किसके संग यीशु मसीह ने की? अपने चुने हुओं के साथ। हर एक के संग संगति नहीं की, माफ तो किया। चलो भाई, तुम मेरे दोस्त, तूने माफी मांगी, ओके चलो ओके, संगति नहीं, इसमें डिफरेंस है। हालेलुया। हम लोग भावनाओं में बह जाते हैं। माफ करिए, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि आप संगति कर रहे हैं। हालेलुया। क्योंकि परमेश्वर नहीं चाहता है कि आपके अंदर कुछ भी अंधकार रहे, क्योंकि प्रभु चाहता है आपको स्वर्ग लेके जाना। उसकी इच्छा है कि वो आपको स्वर्ग लेके जाए। पूरी ईमानदारी से वो आपसे प्यार करता है, इसलिए पूरी ईमानदारी से उसने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान किया है। आज भी यीशु मसीह के हाथों में निशान है, लहू का निशान है, वाचा का निशान है। आज भी उसके निशानों में लहू बह रहा है। Praise the Lord. इसलिए हमेशा उलझाने वाले पापों से दूर रहिए। बारह का एक, इब्रानियों बारह का एक पढ़िए।
इस कारण जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमको घेरे हुए है, तो आओ हर एक रोकने वाली वस्तु और उलझाने वाले पाप को दूर करके वह दौड़ जिसमें हमें दौड़ना है धीरज से दौड़े।
आमीन। उलझाने वाले पापों से अपने आप को दूर करो, जो आपको उलझाते हैं, आपको उलझन में डालते हैं। यस। उलझाने वाले पापों से बिल्कुल दूर रहिए। शैतान उलझाता है, शैतान आपको भरमाता है। कब से चर्च में जा रहे हो? 3 साल से। क्या हुआ? क्या तेरा कर्जा माफ हो गया? क्या तुझे चंगाई मिली? क्या हुआ? चंगाई मिली फिर बीमारी आ गई, चंगाई मिली फिर बीमारी आ गई, क्या हुआ? क्योंकि आप के पास ज्ञान नहीं है, इसलिए आप शैतान को जवाब नहीं दे पाते कि शैतान, मैं कर्जे माफ करने के लिए चर्च में नहीं जाता हूं, मैं चंगाई ठीक कराने के लिए नहीं आता हूं, बीमारी ठीक कराने के लिए चर्च में। मैं चर्च में पिता को जानने आता हूं और उसका धन्यवाद देने आता हूं कि जो उसने मेरे लिए किया है वो कोई नहीं कर सकता। उसने मेरे पापों से मुझे मुक्त किया है, उसने पीढ़ी दर पीढ़ी श्रापों से मुझे मुक्त किया है। हालेलुया। इसलिए मैं उसे धन्यवाद कहना चाहता हूं, अपने पिता से मिलने जाता हूं, मुझे चंगाई मिले ना मिले, मैं यीशु का बना रहा हूं, मैं प्रभु का बना रहा हूं। बस मेरे अंदर कोई पाप ना आए, मुझसे कोई पाप ना हो, मैं परमेश्वर के विरुद्ध कोई काम ना करूं। Praise the Lord. दूसरा कुरिन्थियों दस का पांच, दूसरा कुरिन्थियों दस का पांच।
इसीलिए हम कल्पनाओं का और हर एक ऊंची बात का जो परमेश्वर की पहचान के विरोध में उठा उठती है खंडन करते हैं और हर एक भावना को कैद करके मसीह का आज्ञाकारी बना देते हैं।
हाँ। आमीन। क्या कहता है वो? कि हर गलत बात का जो परमेश्वर के विरुद्ध होती है, आपको पता है जो आप पाप करते हैं किसके विरुद्ध करते हैं? अगर आप अपने पड़ोसी को माफ नहीं करते हैं, अगर आप पड़ोसी को आप गाली देते हैं, तो ये पाप किसके विरुद्ध है आपको पता है? परमेश्वर के विरुद्ध है।
आप समझते हैं कि उसने मुझे बोला, मैं भी बोला। आप क्षमा करिए, परमेश्वर बात करेगा उससे, परमेश्वर न्याय करेगा। आपको कोई अगर दुख देगा तो परमेश्वर न्याय करेगा। आप करके देख लीजिए, आप चुप होके देखिए। आपको लगता है अरे यार परमेश्वर कब करेगा, सामने दिख रहा है, मैं क्यों ना मार दूं इसको। मार दीजिए, फिर न्याय परमेश्वर आपका करेगा, उसका नहीं करेगा। उसने झापड़ मारा, आपने उसे माफ किया, परमेश्वर उससे लड़ेगा। हम परमेश्वर को मौका ही नहीं देते, हम परमेश्वर को अपने जीवन में काम करने का मौका ही नहीं देते। हम खुद ही अपनी लड़ाई लड़ना शुरू कर देते हैं। नहीं, हमारा जीवन ये हमारा नहीं है। पहला कुरिन्थियों छह का उन्नीस का कहता है कि तुम पवित्र आत्मा के मंदिर हो, पवित्र आत्मा तुम में वास करता है, लेकिन तुम अपने नहीं हो। याद रखिए, पहला कुरिन्थियों छह का नौ, क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह पवित्र आत्मा का मंदिर है जो तुम में वास कर बसा हुआ है और तुम्हें परमेश्वर की ओर से मिला है और तुम अपने नहीं हो। जाओ, तुम्हें परमेश्वर की ओर से मिला है ये मंदिर, आमीन, लेकिन तुम अपने नहीं हो। Praise the Lord. मेरे जीवन पर किसका अधिकार है? परमेश्वर का। क्यों? क्योंकि परमेश्वर ने आपके पापों को अपने ऊपर ले लिया है, अपने लहू से यीशु मसीह ने खरीदा है आपको। हमें कोई भी काम करने से पहले उससे पूछना है। आपकी सबसे बड़ी गलती यही है कि आप अपनी लड़ाई खुद लड़ना चाहते हैं। लड़िए। मैं आपको सच बताऊं, पूरी तरह से परमेश्वर के बन जाइए, ईमानदारी से, हर रिश्ते में, काम में, हर पूरी तरीके से प्रभु के बन जाइए। उससे पूछिए। आपको अपने इस मंदिर को खराब करने का हक नहीं है, क्योंकि आपके घर में, आपके मंदिर में उसकी आत्मा रहता है। और Bible क्या कहती है? इफिसियों चार का उनतीस, इफिसियों चार का उनतीस और तीस, कि पवित्र आत्मा को शोकित मत करो।
क्या लिखा हुआ है? इफिशियन 4:29, कोई गंदी बात तुम्हारे मुंह से ना निकले, पर आवश्यकता के अनुसार वही जो उन्नति के लिए उत्तम हो, ताकि उसे सुनने वालों पर अनुग्रह हो। तीसवां, और परमेश्वर के पवित्र आत्मा को शोकित मत करो, जिससे तुम छुटकारे के दिन के लिए छाप दी गई है। गलत बात अपने मुंह से मत निकालो। कोई गलत विचार आ रहा है, उसको यीशु मसीह का गुलाम बना दो। कोई आपको गाली दे रहा है, डोंट एक्सेप्ट इट. आपको बोल रहा है कि मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, प्रभु आपको आशीष दे। हालेलुया। आपके जीवन में वो चीज कब काम करेगी? जब आप उसे ले लेंगे। Praise the Lord. मेरी गंदी बात को अगर आप ले लेंगे तो ही तो वो आपकी हुई। अगर मेरी गलत बात को आप नहीं लेंगे तो वो आपकी नहीं है। Don't accept it. दूसरा कुरिन्थियन दस का पांच, परमेश्वर के विरुद्ध उठने वाली हर कल्पना, हर बात को यीशु मसीह का गुलाम बना दो। उस बात को बोलो, है गंदी बात, यीशु मसीह का गुलाम बन जा तू, मैं तुझे नकारता हूं, मैं तुझे नकारती हूं। आपके पास अधिकार है। अब आप उस गलत बात को ले लें, फिर आप कहें कि परमेश्वर मुझे इससे छुटकारा दीजिए, फिर आप रोएं परमेश्वर के सामने। क्यों लिया आपने? परमेश्वर ने अपनी आत्मा आपको दी है, किसके लिए? ताकि वो आत्मा आपकी सहायता करे। उसे मांगिए सहायता कि पवित्र आत्मा मेरी सहायता करिए, मैं क्या करूं, मुझे शक्ति दीजिए, मुझे बुद्धि दीजिए, मैं इस सिचुएशन का कैसे सामना करूं। डोंट एक्सेप्ट इट. गलत बातों को एक्सेप्ट मत करिए। आपका पति गंदी बात बोल रहा है, डोंट एक्सेप्ट इट. वो कोई आपको गलत बात बोल रहा है, वो बोलो ये मेरी बात नहीं है, ये मेरे लिए नहीं है, आई एम नॉट. आपने बोली किसी के लिए, मेरे लिए नहीं है, मैं इसको एक्सेप्ट नहीं करता हूं, मैं इसको एक्सेप्ट नहीं करती हूं। कोई बात नहीं, जब आप उसको ले लेंगे तभी तो वो आपकी है बात। मत लीजिए ना। कोई आपको गाली देता है, डोंट एक्सेप्ट, ओके, मत लीजिए, वो आपकी नहीं बनेगी, वो आपके जीवन पर असर नहीं करेगी। कब असर करेगी? जब आप ले लेंगे।
और जब आपने ले लिया तो कौन अंदर आ गया? अंधकार। फिर गुस्सा आएगा आपको, फिर आप गुस्से में दस बातें बोलेंगे, अपनी जबान को गलत करेंगे। क्या लिखा है इफिसियो इफिसियो चार का उनतीस में, कोई भी गंदी बात तुम्हारे मुंह से ना निकले। शैतान यही चाहता है कि तुम एक गंदी बात अंदर लो और उस, उसके बाद तुम गंदी बात अपने मुंह से निकालो। कोई भी गंदी बात तुम्हारे मुंह से ना निकले, पर आवश्यकता के अनुसार वही जो उन्नति के लिए उत्तम हो, जिससे उन्नति हो। गलत बात निकालिए ही मत, उन्नति वाली बात निकालिए। इतना कंट्रोल आपको करना पड़ेगा। और वो कब होगा कंट्रोल? जब परमेश्वर आपके जीवन में पूरी तरीके से होगा, जब उसके वचन आपके अंदर काम करेंगे, जब उन वचनों के अनुसार ही आप जिएंगे, जब आप समझ लेंगे कि यीशु मसीह मेरे लिए मरा है, मैं एक पापिन औरत थी और यीशु मसीह ने मेरे पापों को क्रूस पर लिया है और अब मैं पवित्र हूं। अंगीकार करिए, मैं पवित्र हूं। शैतान आपको याद दिलाएगा, दस साल पहले आपने ये पाप किया था। शैतान हट, वो सारे पापों को यीशु मसीह ले चुका है, अब मैं पवित्र हूं। यीशु मसीह ने कहा है, परमेश्वर ने कहा है कि मैं तेरी किसी भी पाप को याद नहीं रखूंगा। तू क्या याद दिला रहा है? आप पाप नहीं कर रहे हैं, परमेश्वर या शैतान आपको याद दिलाकर पाप करवाता है कि तूने दस साल पहले पाप किया था, ये व्यभिचार करता था, तू सिगरेट पीता था, तू गाली देता था, गलत संबंध है तेरी औरतों के साथ, आपको याद दिलाएगा और याद दिलाकर आपके अंदर पाप डालने की कोशिश करेगा। उसी समय दूसरा कुरिन्थियों दस का पांच, गलत बातें जैसे ही आपके अंदर उसको निकाली, हट, ये मेरा नहीं है, वो अनिल कोचर मर चुका है, मैं यीशु का अनिल कोचर हूं। मैं नहीं जानता उसका, मैं बॉलीवुड में था, पाप किया करता था, शराब पीता था, अब मैं पवित्र हूं। यीशु मसीह मेरे लिए मरा, मर के जिंदा हो गया। और ये सबूत है कि वो अभी भी जिंदा है, ये सबूत है कि मैं पवित्र हूं। It is up to you. इतना जानने के बाद भी अगर आप पाप अपने अंदर लेते हैं तो शैतान को दोष मत दीजिए, क्योंकि आप खुद को मजबूत नहीं कर रहे हैं रोज।
मुझे रोज अपने आप को मजबूत करना है, मुझे रोज भर भरना है पवित्र आत्मा से, मुझे रोज घुटने आप पे आके कहना है कि नहीं मुझे और चाहिए। वो कल था, वो कल था परमेश्वर, यीशु कल था, पवित्र आत्मा वो कल था जब तुमने मुझे बचाया, जब तुम मुझे आत्मा से भरा, जब तुमने मुझे आशीष दी। आज मैं खाली हूं, आज मैं सुबह खाली हूं, आज मैं सुबह उठाऊं खाली हूं, आज मुझे फिर तेरी जरूरत है। जिस तरीके से आप रोज का खाना खाते हैं, आज आपको नाश्ते की जरूरत है, खाने की जरूरत है, डिनर की जरूरत है, मुझे पवित्र आत्मा की जरूरत है। मुझे आज नया बल चाहिए। कल तक मैं ठीक था, आज मैं नया बल, मुझे सुबह नया बल चाहिए। पवित्र आत्मा मुझे नया बल दे। मुझे गलत चीजें सुनने के लिए, नकारने के लिए नया बल चाहिए। मुझे शैतान को निकालने के लिए, अंगीकार ना करूं मैं गलत चीजें, उसके लिए नया बल चाहिए। मांगिए, अपने आप को रोज नया करिए। क्या आप कल के मसाले पे आज के समोसे बनाएंगे? नया चाहिए मुझे, नया चाहिए, नया बल, मुझे नई शक्ति चाहिए रोज। मांगे घुटने पे आके। प्रॉब्लम क्या होता है कि शैतान, अरे तू तो भरपूर है, कल गया था ना चर्च में, तूने एक चैप्टर पढ़ लिया, एक गीत गा लिया वर्शिप का, तू हो गया पूरा। नहीं नहीं नहीं, ये जो सुबह का एक घंटा निकला तब तक तूने संभाला, अभी आगे वाले और घंटे में संभाल। मैं काम, काम से जा रहा हूं तब वहां संभाल, मैं काम से निकल रहा हूं मुझे संभाल। जितना आप अपने आप को उस पर आश्रित कर देंगे, उसको बताइए कि मैं तेरे बिना कुछ भी नहीं हूं। मैं ते-, ये हम बहुतों में ये कमजोरी है कि हम डिपेंड नहीं होना चाहते। अरे अब तो मैं घर में रहती हूं, अब तो 2 बेडरूम हॉल का घर मिल गया है, अब तो 50,000 मेरे पास आ रहा है, अब मैं किसी पे डिपेंड नहीं हूं। नहीं, परमेश्वर पर डिपेंड हैं आप। हम कितना भी पालें हम उससे बड़े नहीं हो सकते। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आप रोज अपने आप को परिपक्व करें, रोज भरिए, रोज, और आत्माओं को जीतिए। आप क्यों नहीं भर रहे हैं? क्योंकि आप आत्माओं को जीतते नहीं हैं। आप अपने पड़ोसी को बताते नहीं कि यीशु मसीह जिंदा है। बताइए, वो मना करेगा ना पड़ोसी कि नहीं बहन ठीक है, ओके कोई बात नहीं। बोलिए यीशु मसीह जिंदा है। पड़ोसी से बोलिए मेरा यीशु मसीह जिंदा, आइए आप, प्रभु आपको बहुत आशीष देगा। क्या कर रहे हैं? गलत काम कर रहे हैं आप? उससे बोलकर गलत काम कर रहे हैं? आपको लगता है गलत है? आपको लगता है कि आप यहां पर आ रहे हैं गलत है? अगर आपको लगता है कि यहां पर आ रहे हैं आप सही हैं, तो अपने पड़ोसी को यही बात बोलिए।
ये मत सोचिए कि वो बात नहीं करेगा। हो सकता है वो आपकी बोली का इंतजार कर रहा है। हो सकता है आपके पड़ोसी को परमेश्वर उद्धार देना चाहता है और परमेश्वर ने उसे बोला है कि रीना आएगी और तुम्हें बताएगी। ये आपकी योजना है, अब आप जान ही रहे, उसका उद्धार रुका हुआ बिकॉज ऑफ यू. यस, आपके बंधन रुके हुए हैं बिकॉज ऑफ यू. बोलिए अपने पड़ोसी को परमेश्वर की महिमा के बारे में, परमेश्वर की महिमा आपके घर में काम करेगी। परमेश्वर का सामर्थ्य आपके घर में क्यों नहीं काम कर रहा है? क्योंकि आप परमेश्वर के सामर्थ्य की महिमा नहीं कर रहे हैं। जिस दिन आप अपने घर के बाहर परमेश्वर की महिमा करेंगे, उन आत्माओं को जो मरी हुई हैं उनको जिंदा करने के लिए परमेश्वर से प्रार्थना करेंगे, आपके घर की मरी हुई हालत जिंदा हो जाएगी। यस, आदत बना लीजिए। मैं कहीं भी जाता हूं, डी मार्ट जाता हूं, बोलता ही हूं, वॉचमैन से बोलता हूं, लेडी से बोलता हूं, जो कहां पर कैशियर होती है उससे बोलता हूं। मैं बिल दे रहा हूं, दस हजार का सामान ले रहा हूं, उसको सुनना ही पड़ेगा, उसको सुनना ही पड़ेगा। जब तक मेरा बिल नहीं हो जाता उसको सुनना ही पड़ेगा। यीशु मसीह कौन है, यीशु मसीह क्या है, बोलो। अड़ोसी पड़ोसी आपको देख रहे हैं, कोई बात नहीं, आप भी सुनिए सर। गर्व करो बोलते समय, शर्माओ मत, गर्व करो, अपने प्रभु पे गर्व करो। अभी अमितेश ने क्या बोला कि वो तुम्हें ऊंचा उठाएगा। जब वो तुम्हारे अंदर अपना प्रेम देखेगा वो तुम्हें ऊंचा उठाएगा। आमीन। क्या है? जब वो तुम्हारे अंदर प्रेम देखेगा, जिस दिन वो आपके अंदर प्रेम देखेगा, घर के अंदर, घर के बाहर, कहीं भी, वो आपको हर जगह ऊंचा उठाएगा। कितने लोग ऊंचा उठना चाहते हैं? It's up to you. अगर आप ऊंचा उठना चाहते हैं, क्रिसमस पर दो दो आत्माएं लाइए। क्रिसमस पर अभी से काम करिए। क्रिसमस पर दो दो आत्माएं आपके संग आए, जिनको आपने सुसमाचार सुनाना है, जिनको घर बुलाकर एक चाय पिलाइए, उसको बताइए यीशु मसीह। मैं आपको बता दूं एक सच्ची बात, एक सच बात बताऊं, जितने भी बाहर बैठे हैं उन सबको यीशु मसीह की जरूरत है।
उन सबको यीशु की जरूरत है। हम यीशु मसीह को देना नहीं जानते। हम अपनी मुसीबतों को, भाई प्लीज प्रॉब्लम है, पचास झूठ बोलकर उससे हजार रुपए ले लेंगे, अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करा लेंगे। लेकिन यीशु मसीह के बारे में बोलने में हम डरते हैं कि कहीं हमारा पड़ोसी बुरा तो नहीं मान जाएगा, कहीं मुझसे बात नहीं करेगा, कहीं सोसाइटी में उन्होंने बोल दिया तो। हम भूल जाते हैं कि हम किसकी वजह से हैं। जिस दिन आप गर्व से अपने डेली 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 नियम बना लेंगे कि मुझे प्रभु के बारे में बोलना है, आप देखेंगे कि आपके घर की काया पलट हो रही है। आपको मैं दवाई दे रहा हूं एक, आपकी बीमारी की दवाई यही है। रोज यीशु मसीह के बारे में किसी ना किसी को बोलिए, आत्माओं को बोलिए, लेकर आइए यहां पर। आपकी बीमारी की दवाई है, आपके बंधन की दवाई है। मैं आपको लिख के दे रहा हूं। आप चाहते हैं आपके बंधन टूट जाएं? बोलिए यीशु मसीह, उसकी महिमा करिए, उसका ऊंचा उठाइए, वो आपको ऊंचा उठाएगा। और जिस दिन वो आपको ऊंचा उठाएगा ना, उस दिन दुनिया का कोई भी आदमी आपको नीचे नहीं कर सकता, कोई नहीं कर सकता। जिस दिन वो दरवाजे खोलेगा, उस दिन कोई आपके दरवाजे बंद नहीं कर सकता। याद रखिए। इसलिए उसको पिता बना लीजिए। इस क्रिसमस पर अगले वीक से दो आत्माओं को लाइए, अपने अंदर अहद पैदा करिए। आपके घर में बंधन टूटेंगे, आपके घर के लोग एक हो जाएंगे, शैतान आपके घर से निकल जाएगा। मैं आपको बोल रहा हूं, ये चमत्कार आप देखेंगे, आप बोलेंगे यहां पर क्रिसमस में कि हमारे घर में चमत्कार हुआ है। दो दो आत्माएं लेकर आइए, अभी से प्लान करिए। Praise the Lord. कितने लोग प्लान करेंगे? हाथ उठाइए। पक्का? आप वाचा बांधते हैं? मेरे पीछे बोलिए, मैं अपना नाम बोलिए, मैं मैं बोलूंगा उसके बाद आप अपना नाम बोलिएगा। मैं यीशु मसीह के नाम से आज वाचा बांधता हूं कि मैं अपना नाम बोलिए, क्रिसमस पर कम से कम दो आत्माएं इस घर में, प्रभु के घर में लेकर आऊंगा, लेकर आऊंगी। मैं ये वाचा बांधती हूं यीशु मसीह के नाम से, आमीन।
आप देखिएगा आपके जीवन में आप खुद कहेंगे कि चमत्कार हो रहा है। आप क्यों बने हुए हैं? क्योंकि इसलिए, बंधन इसलिए। मेरा काम ही यही है, प्रभु की सेवा करना, प्रभु के बारे में बोलना, चाहे छोटा आदमी हो चाहे बड़ा आदमी हो। और परमेश्वर मुझे भूखा नहीं सुलाता है। हालेलुया। आज का वचन कैसा लगा? बहुत अच्छा लगा। जोर से तालियां बजाइए पिता परमेश्वर के लिए, पवित्र आत्मा के लिए, यीशु मसीह के लिए। हालेलुया, आमीन। प्रभु आपसे बहुत प्यार करता है। आप करते हैं? करते हैं? बोलिए यीशु मसीह की, यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। हालेलुया, आमीन। सामने वाले सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष मांगता हूँ, चंगाई मांगता हूँ। आप भी जाकर लोगों को सुनाइए वचन, सुनाइए परमेश्वर का वचन, उसकी महिमा गाइए लोगों के सामने। प्रभु आपको बहुत आशीष देगा। God bless you, God bless you.